अस्सलाम वालेकुम। आओ बच्चों, फ्रूट्स के नाम सीखें। आपके सामने चार फ्रूट्स हैं। क्या कहते हैं इनको? Apple, Orange, Watermelon और Pear. तो चलें आए शुरू करते हैं। सबसे पहला फ्रूट है Apple. Apple जो है इसको उर्दू में क्या कहते हैं? Apple को सेब कहते हैं। और Apple शुरू कहाँ से होता है? A for Apple. आप देखें आ प ल ई, तो उसी हिसाब से, साउंड के हिसाब से इसके आप स्पेलिंग्स लिखते हैं। A double P L E apple. Apple जो है वो पाकिस्तान में हर सीज़न में मिलता है। तो आप बाज़ार से आर्टिफिशियल चीज़ें लेने की बजाय, क्रिस्प और पैकेट बिस्किट के लेने की बजाय अपने लंच में Apple जो है वो लेकर आया करें। Apple जो है इसको उर्दू में सेब कहते हैं और ये सेहत के लिए बहुत अच्छा है। आ, और ये मुख्तलिफ कलर का होता है, ग्रीन भी होता है, रेड कलर में भी होता है। और आप जो है इसके स्पेलिंग लिख के याद करें, A double P L E apple. दूसरा फ्रूट है Orange. Orange को उर्दू में क्या कहते हैं? शाबाश। Orange को उर्दू में माल्टा और किन्नू भी कहते हैं। Orange जो है ये सर्दियों में होता है, इसके जूसी होता है, इसके अंदर विटामिन सी होता है, ये भी हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा है। फिर है Watermelon. Watermelon जो है ये दो लफ्ज़ों का मजमुआ है, वाटर और मेलन, क्योंकि इसका नब्बे फीसद हिस्सा जो है वो पानी पर मुश्तमिल होता है। जब आप अंदर से इसे काटते हैं तो ये लाल रंग का होता है। ये गर्मियों का फ्रूट है और आप इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। फ्रूट्स हमेशा जो है खाने चाहिए। तो Watermelon जो है वो एक बेल के साथ लगा होता है और इसको उर्दू में तरबूज कहते हैं। तो इसके वाटर के स्पेलिंग तो आपको आते होंगे, साथ आप मेलन जो है वो ऐड कर लें तो ये हो गया हमारा Watermelon. ठीक है, Watermelon को आ, जो है वो बड़े साइज़ का होता है और गर्मियों में लोग इसको शौक से खाते हैं। अंदर से ये लाल रंग का होता है। तो अब हम देखते हैं कि हमारे Watermelon के बाद अगला कौन सा फ्रूट है। तो चलें मैं देखती हूँ आपको इसका नाम आता है या नहीं आता। तो आप देखें, मुझे बताएं ये कौन सा फ्रूट है। शाबाश, ये कौन सा फ्रूट है जो अब आपके आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है? ये है Pear. तो Pear को नाशपाती भी कहते हैं। ये भी गर्मियों का फ्रूट है, ये भी सेहत के लिए बहुत अच्छा है। तो आज हमने चार फ्रूट्स के नाम सीखे जिनमें Apple, Orange, Watermelon और Pear था। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you for watching.